तो चलिए स्टार्ट करते हैं class 9 के science का chapter number 2, is matter around us.
First type of mixture which is called
heterogeneous mixture.
जो solution पहले शुगर और सॉल्ट को डिसॉल्व नहीं कर पा रहा था, अब वो आसानी से शुगर और सॉल्ट को डिसॉल्व
कर पा रहा है। दुकानदार एकदम चमचमाता हुआ पैकेट निकालेगा, बोलेगा ये लो।
Hi everyone, this is your host and mentor Prem Pandey, welcoming you all to Educational Hix. So केम छो मेरी जान, मस्त मजा मा। हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं class 9 के science का chapter number 2, is matter around us pure? क्या हमारे अगल बगल की चीजें शुद्ध हैं? हमने ये ऑलरेडी इस चैप्टर की फर्स्ट पार्ट में बात कर लिया था। हमने इंट्रोडक्शन ऑफ चैप्टर पढ़ा था, हमने टाइप्स ऑफ मिक्सचर पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि भाई there are two types of mixture, homogeneous and heterogeneous. हमने solution भी पढ़ा कि solution किसे कहते हैं, हमने कंसंट्रेशन ऑफ solution निकालना सीखा कि भाई कोई solution कितना गाढ़ा है इस चीज का पता हमें कैसे चलेगा। हमने और भी बहुत कुछ सीखा जैसे suspension क्या होता है। इस टॉपिक तक हमने अपने लास्ट पार्ट में पढ़ रखा है। Now we have to start from topic number 2.2.3, what is a colloidal solution. भाई ये कोलाइड्स किसे कहते हैं, किस चिड़िया का नाम है कोलाइडल solution? आहा, अच्छा, इसको अच्छे से समझने के लिए ना मैं तुम्हें एक एक्टिविटी करके दिखाऊंगा। सीधा चलते हैं एक्टिविटी पर। Hi, welcome to first activity of this particular video. और इस एक्टिविटी में हम जानेंगे कि भाई कोलाइडल solution किसे कहते हैं। अच्छा, क्या तुम देख के पहचान लोगे कि कोलाइडल solution कैसे होते हैं? नहीं पहचान पाओगे। चलो अब मैं बताता हूं, आज के बाद तुम जैसे ही कोलाइडल solution को देखोगे तुरंत पहचान जाओगे कि भैया ये तो कोलाइड है। चलो सबसे पहले मैंने मिल्क लिया है एज एन एग्जाम्पल, और मैं आपको बता दूं कि milk is the very good example of colloidal solution. Milk एक तरीके का कोलाइडल solution होता है। मिल्क के अलावा ब्लड हो गया, यूरिन हो गया, ये सब कोलाइडल solution है, ठीक है। तो हमने एज एन एग्जाम्पल मिल्क लिया है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि भाई जितने भी कोलाइड्स होते हैं they all are heterogeneous mixtures. Heterogeneous mixtures यानी मिल्क के पार्टिकल एक दूसरे से परफेक्टली डिसॉल्व नहीं हुए हैं। मिल्क के अंदर होता है फैट, और फैट एक तरीके का ऑयल है, ऑयल किसी से भी डिसॉल्व नहीं होता। क्लियर है? मतलब कोलाइडल solution एक तरीके के हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स हैं। इससे हमें यह पता चला कि भैया जब कोलाइडल solution हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स हैं, यानी इनके पार्टिकल्स मिले हुए नहीं हैं, परफेक्टली डिसॉल्व नहीं है, ठीक है, तो है कहां, दिख क्यों नहीं रहे हैं? देखो दूसरी चीज कि भाई जितने भी कोलाइडल solution के पार्टिकल्स होते हैं they are too small to be seen by naked eyes. खुली आंखों से हम कोलाइडल solution के पार्टिकल्स को नहीं देख सकते हैं।
Is it okay? First thing, colloidal solution heterogeneous mixture है। सेकेंड थिंग, कोलाइडल solution के पार्टिकल्स बहुत ज्यादा छोटे हैं, हम उन्हें खुली आंखों से नहीं देख पाएंगे। ठीक है भैया, जब हम उन्हें खुली आंखों से नहीं देख पाएंगे तो हमें पता कैसे चलेगा कि कोलाइडल solution एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है? कैसे पता चलेगा कि इनके अंदर पार्टिकल्स भी हैं? हम क्या करेंगे, हम लाइट को पास कराएंगे, हम लाइट को पास कराएंगे और देखेंगे कि क्या लाइट पास हो जाती है। ये देखो नीचे आप देख पा रहे होगे कि भाई ये बीम ऑफ लाइट पूरे कोलाइडल solution से पास आउट हो जा रही है। हमें पूरा का पूरा लाइट इस ग्लास के अंदर दिख रहा है। दिख रहा है या नहीं दिख रहा? दिख रहा है या नहीं दिख रहा? बिल्कुल दिख रहा मेरी जान। इस चीज से हमें यह पता चलता है कि इस कोलाइडल solution के अंदर पार्टिकल्स हैं और यही पार्टिकल लाइट को स्कैटर कर रहे हैं, लाइट को फैला रहे हैं। ये लाइट कैसे फैल रही है? इन्हीं पार्टिकल्स की वजह से। अगर इनके अंदर पार्टिकल नहीं होते तो लाइट अंदर दिखाई नहीं देती। ठीक है, तो कोलाइडल solution क्या है? First thing, colloidal solutions are heterogeneous mixtures. Second thing, colloidal particles are too small, बहुत ज्यादा छोटे होते हैं, खुली आंखों से हम इन्हें नहीं देख सकते हैं। Third one is colloidal solution, uh, में जो लाइट का पाथ होता है वो विजिबल होता है, हमें लाइट क्लियरली दिखाई देती है, इनके पार्टिकल्स लाइट को स्कैटर करते हैं। ठीक है, समझ में आया कोलाइडल solution क्या है? चलो अब पढ़ भी लेते हैं। अभी जो हमने जस्ट एक्टिविटी करी है ना मेरी शान, ये एक्टिविटी भाई कोलाइडल solution का था। ये जो मिल्क है ना हमारा, ये एक तरीके का कोलाइडल solution है। हमने मिल्क के बारे में क्या-क्या पढ़ा? हमने देखा कि भाई the particles of a colloid are uniformly spread throughout the solution. हमने देखा कि पूरे मिल्क में जो मिल्क के पार्टिकल्स हैं, मिल्क के कौन-कौन से पार्टिकल होते हैं? मिल्क के अंदर भाई फैट होता है, फैट, फैट के पार्टिकल्स पूरे मिल्क में फैले हुए हैं। भाई मिल्क के अंदर प्रोटीन होता है, प्रोटीन के पार्टिकल्स पूरे मिल्क में फैले हुए हैं। तो इस तरीके के solution जिनके पार्टिकल्स यूनिफॉर्मली फैले हुए हों पूरे solution में, ऐसे solution को हम कोलाइडल solution का नाम देते हैं। Due to the relatively smaller size of particle as compare to that of a suspension, the mixture appears to be homogeneous. कह रहा है कि भैया जो कोलाइडल solution के पार्टिकल्स होते हैं ना, वो suspension के पार्टिकल के मुकाबले छोटे होते हैं और इस वजह से हमें कोलाइड्स को देखकर लगता है कि भाई जो कोलाइडल solution है वो एक तरीके का होमोजेनियस है। होमोजेनियस का मतलब जिसके पार्टिकल्स सॉल्वेंट के साथ पूरी तरीके से घुल जाए, डिसॉल्व हो जाए। ठीक है, हमें कोलाइडल solution को देखकर लगता है कि कोलाइडल solution एक तरीके का होमोजीनियस मिक्सचर है, बट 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 ऐसा होता नहीं है।
कोलाइडल solution एक्चुअली में सचमुच में अगर पूछो मुझसे तो कोलाइडल solution एक तरीके का हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। हेट्रोजीनियस मिक्सचर मतलब जिसके पार्टिकल्स सॉल्वेंट के साथ पूरी तरीके से घुलते नहीं हैं। देखो अभी मिल्क के अंदर क्या होता है, मिल्क के अंदर होता है फैट। फैट क्या होता है? एक तरीके की ऑयल का होता है, एकदम एक तरीके का ऑयल यानी तेल होता है। हम जानते हैं कि हम तेल को पानी में नहीं मिला सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही हम फैट को भी मिल्क में नहीं मिला सकते हैं। तो ये क्या है? ये एक तरीके का हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। I think you got it, समझ में आ गया होगा। अच्छा आगे बढ़ते हैं कि भाई because of the smaller size of colloidal particle we can not see them with naked eyes. ये तो बड़ी ही मामूली सी बात है कि भाई जो कोलाइडल पार्टिकल्स होते हैं, जो कोलाइडल solution के कण होते हैं, वो इतने ज्यादा छोटे होते हैं कि हम उन्हें खुली आंखों से नहीं देख सकते हैं। मिल्क यानी दूध, दूध के अंदर फैट होता है, प्रोटीन होता है। क्या तुम फैट और प्रोटीन को मिल्क के अंदर खुली आंखों से देख पा रहे हो क्या? नहीं देख पाओगे मेरी जान, क्या मजाक कर रहे हो, नहीं देख पाओगे। But these particles are easily scatter a beam of visible light. लेकिन हमने एक्टिविटी करी, हमने एक्टिविटी में देखा कि भाई जो मिल्क है, अगर मिल्क के इस तरफ से हम लाइट मिल्क से पास करवा रहे हैं तो लाइट इजीली मिल्क से पास हो जाती है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि, कि मिल्क के अंदर पार्टिकल्स हैं, लेकिन हम खुली आंखों से नहीं देख पाएंगे। हम कैसे पता लगा पाएंगे? जब हम लाइट पास करवाएंगे मिल्क से तो मिल्क के अंदर जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स है ना, वो तुरंत विजिबल हो जाएंगे, वो लाइट को पास कर देते हैं। ठीक है, this scattering of beam of light is called the Tyndall effect. हमने देखा ना दूध के अंदर से लाइट पूरा पास हो जा रहा है, पूरा जो लाइट का रास्ता है वो हमें दूध के अंदर भी विजिबल है, दिख रहा है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? बस इसी को भाई हम टिंडल इफेक्ट का नाम देते हैं। The scattering of beam of light is called the Tyndall effect. अगर और अच्छी भाषा में समझाऊं, the scattering of beam of light by the particles of a colloidal solution is known as Tyndall effect. और ये जो टिंडल इफेक्ट, ये जो प्रोसेस है ना, ये एक साइंटिस्ट के नाम पर, अ, रखा गया है। उस साइंटिस्ट का नाम था जॉन टिंडल। क्या नाम था? जॉन टिंडल। जॉन टिंडल नाम था। ठीक है, थोड़ी राइटिंग घटिया है, समझ लेना आप। आ, क्या बात है, मजाक तो नहीं कर रहे हो ना। <laughs> चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अ, यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स भी दिए हैं टिंडल इफेक्ट के। अ, मैं तुम्हें, अ, बहुत ही आम भाषा में समझाने की कोशिश करता हूं। Tyndall effect can also be observed when a fine Beam of light enters a room through a small hole. बगल में पिक्चर देखो, बगल में पिक्चर देखो, आपने देखा होगा कि आपके रोशनदानी से लाइट आ रही है और लाइट आने की वजह से जो पार्टिकल्स हैं छोटे-छोटे हवा में वो हमें दिखाई देने लगते हैं। This is also a Tyndall effect. ठीक है, टिंडल इफेक्ट क्या है? Scattering of beam of light. जो लाइट है उसका फैल जाना किसकी वजह से? पार्टिकल की वजह से। This is known as Tyndall effect. Tyndall effect को हम, अ, बगल में पिक्चर देख ही रहे हो आप, ठीक है, रूम में आती हुई लाइट में भी हम टिंडल इफेक्ट को देख सकते हैं। This happens due to the scattering of light by the particles of dust and smoke in the air. मैंने बताया कि भाई जो हवा में धूल मिट्टी होती है, धुआँ होता है, इनके जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो सनलाइट को स्कैटर करते हैं। इस वजह से रूम के अंदर आती हुई लाइट में भी हम टिंडल इफेक्ट को आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, टिंडल इफेक्ट का मैं तुम्हें एक और एग्जांपल देता हूं, तुम भी क्या याद रखोगे मेरी जान। देखो, Tyndall effect can be observed when sunlight passes through the canopy of a dense forest. किसी घने जंगल में, ये इमेज देख रहे हो बिल्कुल ऐसे ही, ये देखो पूरा घना जंगल है और इस जंगल में जो रोशनी आ रही है वो बिल्कुल छन के आ रही है। ये देख रहे हो, बीम ऑफ लाइट स्कैटर हो रही है, फैल रही है। ठीक है, और ये क्यों फैल रही है ये देखो, in the forest mist contains tiny droplets of water. Mist का मतलब क्या होता है? जो धुंध होता है, जो कोहरा होता है ना, कोहरे के अंदर छोटे-छोटे वाटर के पार्टिकल्स होते हैं और यही particles collide dispersed in air, यानी, अ, आप ऐसे कह सकते हो कि हवा में जो वाटर के ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट होते हैं, वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे ही इन पर लाइट पड़ती है, मैं तुम्हें थोड़ा सा, अ, रियलिस्टिक वे में समझाता हूं। मान लो ये वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, ये वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, ठीक है, ये वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, ये हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। जैसे ही लाइट इन पर पड़ती है ये तुरंत विजिबल हो जाते हैं और पूरी लाइट को फैला देते हैं। ठीक है, this is called what? This is called Tyndall effect. आपने बहुत सारे ऐसे रियल लाइफ में एग्जांपल देखे होंगे जहाँ पर लाइट छन कर आती है और उस लाइट के रास्ते को हम खुली आँखों से देख पाते हैं, वहाँ वहाँ टिंडल इफेक्ट होता है। ठीक है, कमेंट करो अब, अब आप कमेंट करो दबा के कि आपने ऐसे कहां कहां और देखा है। ठीक है, अच्छा अब हम देखेंगे कि भाई प्रॉपर्टीज ऑफ अ कोलाइड। तो देवियों एवं सज्जनों, प्रॉपर्टीज ऑफ कोलाइड पढ़ने के लिए तैयार हो जाओ और आज के बाद जब कभी भी मैं तुम्हें कोलाइड्स के बारे में बताऊँ, कोलाइडल solution के बारे में बताऊँ, तुम्हारे दिमाग में कुछ एग्जांपल्स आ जाने चाहिए। जैसे कि मिल्क, मिल्क क्या है? एक कोलाइड है। ब्लड हमारा, हम, हम इंसानों का खून एक तरीके का कोलाइडल solution होता है। यूरिन भाई हमारा पेशाब, ये भी एक तरीके का कोलाइडल solution होता है, ठीक है। तो अब हम मिल्क, ब्लड और यूरिन हैं कैसे, इनकी प्रॉपर्टीज क्या है, इनकी क्या-क्या खासियत है, ये जानते हैं। अगर हमने ये जान लिया तो हमने प्रॉपर्टीज ऑफ कोलाइड समझ लिया मेरे भाई, ठीक है। Is it okay? Okay, number 1 property of colloid कि भैया जो कोलाइड होते हैं ना वो एक तरीके के हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स होते हैं। हेट्रोजीनियस मिक्सचर का मतलब आपको पता है भाई, ऐसे मिक्सचर्स जिनके पार्टिकल्स आपस में परफेक्टली डिसॉल्व ना हो पाए। जैसे दूध के अंदर क्या-क्या होता है, दूध के अंदर फैट होता है, मोटापा, दूध के अंदर प्रोटीन भी होता है, क्या होता है, प्रोटीन भी होता है, अरे दूध के अंदर वाटर भी होता है मेरी जान। अब देखो यही तीन चीजें मिलकर हमारा मिल्क बनता है, लेकिन ये जो फैट होता है ना ये वाटर के अंदर परफेक्टली डिसॉल्व नहीं हो सकता। जैसे वाटर के अंदर ऑयल डिसॉल्व नहीं हो सकता, तेल, क्या तेल पानी के अंदर घुल जाता है क्या? नहीं होता ना। बिल्कुल वैसे ही फैट भी वाटर के अंदर डिसॉल्व नहीं होता है। तो सबसे पहली बात कि भाई जो कोलाइडल solution होते हैं वो एक तरीके के हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स होते हैं। Got it? चलो number 2, the size of particles of a colloid is too small to be individually seen by naked eyes. भाई जो कोलाइडल सॉल्यूशंस होते हैं जैसे दूध, अब भाई दूध के पार्टिकल्स इतने ज्यादा छोटे होते हैं कि हम उन्हें अपनी प्यारी प्यारी आंखों से नहीं देख सकते हैं। अगर हमें दूध के पार्टिकल्स को देखना है तो हमें माइक्रोस्कोप लगाना पड़ेगा, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। Now third property of colloidal solution, colloids are big enough to scatter a beam of light passing through it. क्या कह रहा है? कह रहा है कि भैया अभी हमने पढ़ा कि कोलाइडल solution के पार्टिकल्स काफी ज्यादा छोटे होते हैं, इतने ज्यादा छोटे होते हैं कि हम इन्हें खुली आंखों से नहीं देख सकते हैं, लेकिन इतने बड़े तो ये होते ही होते हैं कि अगर इनके थ्रू लाइट पास कराई जाए तो ये लाइट को स्कैटर कर देते हैं, फैला देते हैं। जस्ट टेक एन एग्जांपल, मान लो यहां पर एक टॉर्च है, हमने यहां पर एक टॉर्च ले लिया, ठीक है, और टॉर्च लेकर हम यहां से लाइट पास करा रहे हैं, तो जो कोलाइडल solution के पार्टिकल्स हैं ना, ये इतने तो बड़े होते ही होते हैं कि ये इस लाइट को अपने थ्रू पास करा देते हैं। कोलाइडल solution में जो पाथ ऑफ लाइट होता है वो विजिबल होता है। क्यों? क्योंकि इनके पार्टिकल्स काफी ज्यादा छोटे होते हैं, लेकिन इतने भी ज्यादा छोटे नहीं होते हैं कि लाइट को पास ना करा पाए, ठीक है। Now fourth property of colloids, they do not settle down. बहुत ही आम भाषा में कहा इसने भैया कि हमने suspension पढ़ा था कुछ देर पहले। suspension का मतलब क्या होता है? जैसे बालू और पानी को हम मिलाएं तो ये एक suspension बन जाता है। अगर हम बालू और पानी को कहीं मिलाकर रख दें तो हम देखते हैं कि जो सैंड के पार्टिकल्स होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं कुछ देर में, और वाटर के पार्टिकल्स
ऊपर रह जाते हैं। ऐसा होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है, लेकिन कोलाइडल solution में ऐसा नहीं होता। कोलाइडल solution के पार्टिकल्स नीचे सेटल डाउन नहीं होते हैं, दे आर क्वाइट स्टेबल. इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि जो कोलाइडल solution के पार्टिकल होते हैं वो स्टेबल होते हैं, मतलब इनके अंदर काफी ज्यादा हलचल नहीं होती है। ठीक है, तो हमने फोर्थ प्रॉपर्टी भी पढ़ ली कि भैया कोलाइड के पार्टिकल्स नीचे जाकर बैठते नहीं हैं, ये पूरे मिक्सचर में घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं, चाहे हम इन्हें जितनी देर तक छोड़ दें। ठीक है, now fifth and last property of colloid, they can not be separated from the mixture by the process of filtration. अब जो कोलाइड्स होते हैं, कोलाइडल solution होते हैं, हम इनके पार्टिकल्स को फिल्ट्रेशन की मदद से अलग नहीं कर सकते। हम अगर चाहें, अगर हम ऐसा सोचें कि हम दूध को फिल्टर पेपर लगाकर उनके पार्टिकल्स को अलग कर देंगे तो ऐसा नहीं हो पाएगा। कोई भी कोलाइडल solution फिल्टर पेपर से अपने पार्टिकल्स को छांट नहीं पाएगा। तो भैया अगर हमें कोलाइडल solution के पार्टिकल्स को अलग करना हुआ तो हम क्या करेंगे, हम एक अलग टेक्निक, एक स्पेशल टेक्निक का यूज करते हैं जिसे हम सेंट्रीफ्यूगेशन कहते हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन का यूज किया जाता है कोलाइडल solution के पार्टिकल्स को अलग-अलग करने के लिए। दूध में से अगर हमें प्रोटीन निकालना है, दूध में से अगर हमें फैट निकालना है, तो हम क्या करेंगे, हम इसी सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस का यूज करेंगे। अब सेंट्रीफ्यूगेशन को मैं देसी भाषा में भी तुम्हें समझाता हूं और science की भाषा में भी समझाता हूं। science की भाषा में पहले समझो, सेंट्रीफ्यूगेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसकी वजह से जो कोलाइडल solution का हल्का पार्टिकल है वो ऊपर आ जाता है और गाढ़ा पार्टिकल नीचे बैठ जाता है। जैसे ये जो है ये सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन है पूरी, ठीक है, इसके अंदर टेस्ट ट्यूब में फिल करके मान लो हमने दूध रख दिया, ठीक है, तो ये गोल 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 घूमता है, ऐसे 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 ऐसे, ऐसे गोल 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 घूमता है, और कुछ देर बाद हम देखेंगे कि ये टेस्ट ट्यूब का जो क्रीम है वो ऊपर आ जाता है और मिल्क जो है वो नीचे बैठ जाता है। क्रीम का मतलब cream is a mixture of fat, ठीक है, क्रीम क्या होता है, एक तरीके का फैट होता है। क्रीम में फैट और प्रोटीन दोनों पाया जाता है। Is it okay, is it okay, समझ में आया? तो हमें किसी कोलाइडल solution के पार्टिकल्स को अलग करना हुआ तो हम सेंट्रीफ्यूगेशन का यूज करते हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन में क्या होता है, एक ऐसी मशीन होती है जिसमें दूध को रख देते हैं और कुछ देर घुमाने के बाद दूध का क्रीम ऊपर आ जाता है, मिल्क नीचे बैठ जाता है। आपने गांव में भी देखा होगा कुछ ऐसा लकड़ी का बना होता है, ठीक है, हम इसे अपनी शुद्ध भाषा में मथनी कहते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, ये दूध के अंदर गोल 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 मम्मी लोग घुमाती हैं, इसे गोल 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 घुमाती हैं, जिससे क्रीम तो ऊपर आ जाता है और मिल्क नीचे बैठ जाता है, ठीक है। समझ में आया, कोई दिक्कत तो नहीं है। So these are the properties of a colloid. तो हमने प्रॉपर्टीज ऑफ कोलाइडल solution तो बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, अब हम कुछ और एक्स्ट्रा जानकारी लेंगे कोलाइड्स के बारे में। तैयार हो जाओ। कह रहा है कि भैया जो हमारा कोलाइडल solution होता है ना, वो दो चीजों से मिलकर बना है, एक तो डिस्पर्स्ड फेज और दूसरा डिस्पर्जन मीडियम। साफ साफ लिखा है the components of colloidal solution, यानी कोलाइडल solution दो चीजों से मिलकर बना है, पहला डिस्पर्स्ड फेज और दूसरा डिस्पर्जन मीडियम। डिस्पर्स्ड फेज किसे कहते हैं? द सल्यूट लाइक कंपोनेंट, यानी इस दूध में जो कुछ भी मिलाया जाता है, यानी फैट और प्रोटीन हम मिलाते हैं किसमें? वाटर में मिलाते हैं, तब जाकर हमारा दूध हमें मिलता है, ठीक है। तो जो सल्यूट लाइक कंपोनेंट है, यानी जिस चीज को मिलाया गया है, that is known as what? That is known as dispersed phase. Milk के केस में फैट और प्रोटीन क्या है? डिस्पर्स्ड फेज, डिस्पर्स्ड फेज, ठीक है। और डिस्पर्जन मीडियम क्या होता है? And the component in which the dispersed phase is suspended is known as the dispersing medium. ये डिस्पर्स्ड फेज जिस चीज के अंदर मिलाया गया है, दूध में वाटर के अंदर फैट और प्रोटीन मिलाया जाता है, इसलिए वाटर हमारा क्या है? Dispersing medium. I think you got it कि भाई डिस्पर्स्ड फेज क्या होता है और डिस्पर्सिंग मीडियम किसे कहते हैं। समझ में आ गया? यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे कह रहा है कि colloids are classified according to the state. हम ना कोलाइड्स को आठ अलग-अलग तरीकों में बांटते हैं। There are eight types of colloids, there are eight type of colloids. आठ अलग-अलग तरीके के कोलाइड्स होते हैं और हम उनको डिवाइड करते हैं किस बेस पर? उनके स्टेट के बेस पर। कभी-कभी डिस्पर्सिंग मीडियम हमारा सॉलिड होता है, कभी-कभी डिस्पर्सिंग मीडियम हमारा लिक्विड होता है, कभी-कभी ये गैस होता है, ठीक है। और कभी-कभी हमारा डिस्पर्स्ड फेज सॉलिड होता है या लिक्विड होता है या गैस होता है। तो इस आधार पर हमारे पास आठ तरीके के कोलाइड्स मिलते हैं। अब एक एक करके हम पढ़ेंगे कि वो कौन-कौन से कोलाइड्स हैं। और few common examples are given in table 2.1। अभी हम टेबल 2.1 देखेंगे और देखेंगे कि भाई कोलाइड्स के कितने एग्जांपल्स हैं और कितने तरीके के कोलाइड्स होते हैं। Let's go.
तो now we have table number 2.1 और इस टेबल में हमारे पास अलग-अलग आठ तरीके के कोलाइड्स दिए गए हैं। One two three four five six seven and eight. There are eight types of colloids: aerosol, aerosol, foam, emulsion, sol, foam, gel और सॉलिड सोल। ये आठ अलग-अलग तरीके के कोलाइड्स होते हैं। अब ये बनते कैसे हैं? सबसे पहला हमारा एरोसोल। एरोसोल का एग्जाम्पल सबसे पहले समझ लो, फॉग। ठंडियों के मौसम में सुबह-सुबह कोहरा पड़ता है, हमारा जो बादल होता है आसमान में जो हमें बादल दिखता है, मिस्ट यानी धुंध, पहाड़ी वाले इलाकों पर आपने देखा होगा एक अल, एक अजीब सा धुआँ की तरीके से दिखता है, वो मिस्ट है। ये कैसे बनते हैं? ये जब लिक्विड वाटर हमारे एटमॉस्फेयर के गैसेस यानी CO2, नाइट्रोजन, ठीक है, इन सबसे मिलता है तब जाकर एरोसोल बनता है। और एरोसोल के अलग-अलग एग्जांपल्स हैं फॉग, क्लाउड्स और मिस्ट। दूसरा अगेन एरोसोल बनता है कब? जब सॉलिड और गैस मिलता है। जब सॉलिड में हम गैस मिला दें तब स्मोक बनता है। आप जानते हो गाड़ियों के अंदर से जो धुआँ निकलता है वो सॉलिड फॉर्म में होता है, लेकिन वो जैसे ही हमारे एटमॉस्फेयर के गैसेस से मिलता है वो एरोसोल बन जाता है, स्मोक बन जाता है। ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट यानी गाड़ियों के पीछे से निकलने वाला धुआँ, चिमनियों से निकलने वाला धुआँ, ये सब एरोसोल के एग्जाम्पल है। ठीक है, फोम के एग्जाम्पल क्या क्या है? सेविंग क्रीम, जो हम लोग दाढ़ी बनाने के लिए क्रीम यूज करते हैं, शायद तुम ना करते हो, ठीक है, आपके पापा जरूर करते होंगे, तो वो एक फोम का एग्जाम्पल है। फोम भी एक तरीके का कोलाइड है। फोम कब बनता है? जब गैस लिक्विड में मिलाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा इमल्सन, जो दूध होता है, face cream, fair lovely, fair handsome, जितनी भी हम क्रीम लगाते हैं अपने चेहरों पर, वो एक तरीके के इमल्सन के एग्जाम्पल है। इमल्सन भी एक तरीके का कोलाइड होता है। इमल्सन कब बनता है? जब दो लिक्विड्स मिलाए जाते हैं, जैसे मिल्क, वाटर में ऑयल यानी फैट मिलाया जाता है तब हमारा मिल्क बनता है, है कि नहीं है? बिल्कुल है। ऐसे ही सॉल बनता है। सॉल के एग्जाम्पल है मिल्क ऑफ मैग्नीसिया। सॉल कब बनता है? जब सॉलिड को लिक्विड में मिलाया जाता है। सॉल मतलब solution. solution कब बनता है? जब हम सॉलिड को लिक्विड में मिलाते हैं। सही बोला ना मैंने? मिल्क ऑफ मैग्नीसिया एक सॉलिड होता है, पाउडर होता है, उसको हम अपने पानी में मिलाते हैं तो solution बन जाता है। मड, कीचड़, कीचड़ धूल में जब पानी मिल जाए तो कीचड़ बन जाता है, है कि नहीं है? तो ये solution भी एक तरीके का हमारा कोलाइड है। फोम एक दूसरे तरीके का फोम होता है, जब गैस सॉलिड में मिल जाता है तो हमें रबड़ देखने को मिलता है। जो रबड़ हम यूज करते हैं तो वो कैसे है, वो कौन सा टाइप है? वो फोम का टाइप है। फोम कैसे बनता है? ये वाला गैस और सॉलिड के मिक्सचर से, ठीक है। जेली, जो हम जेली खाते हैं, हमारे चॉकलेट्स जेली होते हैं, चीज यानी पनीर, बटर, ये सभी हमारे जेल के एग्जाम्पल है और जेल भी एक तरीके का कोलाइड होता है। जेल कैसे बनता है? जब लिक्विड को सॉलिड में मिलाया जाए, ठीक है, समझ में आया। और एक होता है सॉलिड सॉल, ये आखिरी तरीके का कोलाइड है। सॉलिड सॉल कब बनता है? जब दो सॉलिड मिल जाते हैं तो, जैसे कलर्ड जेमस्टोन, आपने अलग-अलग रंग के पत्थर देखे होंगे, आपने अलग-अलग रंग की अंगूठियां पहनी होगी, तो वो सॉलिड सॉल के एग्जाम्पल्स हैं। मिल्की ग्लास, आपने बहुत सारे ऐसे शीशे देखे होंगे जो सफेद कलर का होता है, हमारे चश्मों में सफेद कलर का शीशा लगा होता है, they all are the example of solid sol, ठीक है। तो सॉलिड सोल भी एक तरीके का हमारा कोलाइड है। तो हमने यहाँ पर आठ अलग-अलग तरीके के कोलाइड्स पढ़ लिए और ये कोलाइड किनसे किनसे मिलकर बने हैं ये भी यहाँ पर लिखा गया है और यहाँ पर एग्जाम्पल्स भी दिए गए हैं। तो एक बार आप और पढ़ लेना, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा।
Now moving to another important topic of this chapter, topic number 2.3, separating the components of a mixture. Separating the components of a mixture यानी हम अपनी डे टू डे लाइफ में जितने भी मिक्सचर्स यूज करते हैं, चाहे वो दूध हो गया, सुबह उठकर हम ब्रश करते हैं, कोलगेट हो गया, हम साबुन लगाते हैं, इन अलग-अलग मिक्सचर्स के कंपोनेंट्स को हम कैसे अलग कर सकते हैं। मतलब ये मिक्सचर्स जिन चीजों से मिलकर बने हैं उन्हें अलग-अलग कैसे कर सकते हैं हम, हम ये सारी चीजें इस टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। हम इस टॉपिक में अलग-अलग एग्जांपल्स लेंगे, जैसे हमने यहाँ पर ब्लू और ब्लैक इंक लिया है। ब्लू और ब्लैक इंक भी एक तरीके का solution है, इनके पार्टिकल्स को कैसे अलग कर सकते हैं। मिल्क और मलाई यानी क्रीम, इन दोनों को कैसे अलग कर सकते हैं। तो हम बहुत सारे अलग-अलग एग्जाम्पल्स लिया है हमने यहाँ पर, और ये हमने एक्टिविटी करके देखा है कि इनके पार्टिकल्स को कैसे अलग किया जा सकता है, ठीक है। तो सब पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले हम पढ़ेंगे separating the components of a mixture. We have learn that most of the natural substances are not chemically pure. हम जानते हैं कि जितनी भी ज्यादातर चीजें होती हैं जो आज हम यूज कर रहे हैं वो केमिकली प्योर नहीं होती हैं, are not chemically pure. Different methods of separation are used to get individual components from a mixture. आज हम ना अलग-अलग मेथड्स ऑफ सेपरेशन यानी अलग-अलग तरीके यूज करते हैं कि कैसे हम मिक्सचर के पार्टिकल्स को, मिक्सचर के कंपोनेंट्स को कैसे अलग कर पाएं, ठीक है। हम अलग-अलग तरीकों का यूज करेंगे और आपको दिखाएंगे, ठीक है। Separation make it possible to study and use the individual components of a mixture. अच्छा, हमें इन मिक्सचर्स के पार्टिकल्स को अलग क्यों करना है, क्या जरूरत पड़ी है? तो भाई अगर हम मिक्सचर के कंपोनेंट्स को अलग करते हैं ना, तो इससे जो हमें इंडिविजुअल कंपोनेंट मिला है उसके बारे में हम पढ़ाई कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं।
और उसका यूज किसी दूसरी जगह पर कर सकते हैं। जैसे मिल्क में से अगर हमने क्रीम यानी मलाई निकाल लिया तो भाई मलाई हम अलग-अलग जगह भी यूज कर सकते हैं, इसलिए हम मिक्सचर्स को अलग करते हैं, सेपरेट करते हैं। ठीक है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स की अगर बात करें तो heterogeneous mixtures can be separated into their respective constituents by simple physical methods like hand picking, sieving, filtration that we use in our day to day life. अगर हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स की बात करें, ऐसे मिक्सचर्स जिनके पार्टिकल्स हमें दिखते हैं कि अलग-अलग हैं, ऐसे मिक्सचर्स जिनके पार्टिकल्स फुल्ली डिसॉल्व नहीं होते हैं, ऐसे मिक्सचर्स ना आसानी से अलग किए जा सकते हैं। कौन-कौन से मेथड से? हैंड पिकिंग से, यानी हाथों से भी हम छांट के इन्हें अलग कर सकते हैं। याद करो कि, अ, हमारा जो खाने वाला चावल होता है, मम्मी खाना पकाने से पहले ना उस चावल को क्या करती हैं, हाथों से बीनती हैं, ताकि अगर उसमें कुछ और पार्टिकल आ गया हो, कोई कचड़ा आ गया हो, तो उसे हाथों से निकालकर बाहर कर दिया जाए। तो वो एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। चावल और कचड़े का जो मिक्सचर होता है वो हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर के पार्टिकल को हम हैंड पिकिंग, सीविंग, सीविंग क्या है, आपकी मम्मी लोग एक ऐसा बर्तन यूज करती होंगी जिसमें बीच-बीच में ऐसे छेद होता है, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम सीव कहते हैं, ठीक है। इसका यूज किस लिए किया जाता है, इसका यूज किया जाता है कि भाई अगर कोई हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, जैसे वीट, वीट यानी गेहूँ और, अ, हमारा चाफ, भूसा, गेहूँ और भूसे का जो मिक्सचर होता है वो एक तरीके का हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। जब इसको हम इस झरने में डालेंगे ना तो गेहूँ आराम से नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स को ना हम कुछ आसान तरीकों से अलग कर सकते हैं, जैसे हैंड पिकिंग, हाथों से अलग कर सकते हैं, सीविंग, ठीक है, झरने का यूज करके, फिल्ट्रेशन, फिल्टर पेपर का यूज करके अपनी डे टू डे लाइफ में जितने भी मिक्सचर्स होते हैं, ऐसे मिक्सचर जो हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स हैं, इनको हम हैंड पिकिंग, सीविंग और फिल्ट्रेशन से इनके पार्टिकल्स को, इनके कंपोनेंट्स को अलग कर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, special technique have to be used for the separation of the components of a mixture. कुछ मिक्सचर्स होमोजीनियस होते हैं, उनके पार्टिकल्स परफेक्टली डिसॉल्व हो गए होते हैं, तो उसके लिए ऐसे मिक्सचर्स को हमें अलग करने के लिए कुछ अलग तरीकों का यूज करना पड़ता है, स्पेशल टेक्निक्स का यूज करना पड़ता है, ठीक है। चलो अब हम एक एक करके देखेंगे कि भाई हम ऐसे मिक्सचर्स के पार्टिकल्स को अलग कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हमारे पास है ब्लू और ब्लैक इंक। ब्लू इंक ले लो या ब्लैक इंक ले लो, जो आपके पेन या मार्कर पेन में भरा जाता है वो लिक्विड में होता है, होता है कि नहीं होता है? लेकिन आपने कभी सोचा है ये जो ब्लू कलर और ब्लैक कलर, इस इंक को ये जो ब्लू और ब्लैक कलर मिलता है ना, वो किसी सॉलिड डाई की वजह से मिलता है। डाई का मतलब, डाई मतलब कलर होता है, सॉलिड कलर की वजह से मिलता है। तो हम अपने ब्लैक और ब्लू इंक में से इस सॉलिड कलर को कैसे छांट सकते हैं, ये हम सीखेंगे एक्टिविटी नंबर 2.4 से। चलो देखते हैं।
एक्टिविटी नंबर 2.4, इस एक्टिविटी में हम इंक के अंदर से सॉलिड डाई को अलग करेंगे। हमें पता होना चाहिए कि भाई इंक एक ऐसा मिक्सचर है जो दो चीजों से मिलकर बनता है। कौन से कौन से चीजों से? पहली चीज सॉलिड डाई, सॉलिड कलर से मिलकर बनता है, प्लस इसके अंदर वाटर भी मिला दिया जाता है, तो ये इंक का रूप ले लेता है। अब हमें इस एक्टिविटी में ये देखना है कि भाई इस इंक में से तुम वाटर को अलग और सॉलिड डाई को कैसे अलग कर सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं इस एक्टिविटी को। सबसे पहला स्टेप है हमारा fill half a beaker with water. हमें एक बीकर लेना है, एक छोटा सा बीकर लेना है और बीकर में आधा हमें लगभग वाटर यानी पानी भर देना है। ठीक है, हमने कर दिया भैया। फिर क्या करना है, put a watch glass on the mouth of the beaker. आपको इस बीकर के ऊपर ना एक ग्लास वॉच रख देना है। ग्लास वॉच, ये ग्लास वॉच क्या होता है, आप घड़ी पहनते हो ना, घड़ी के जो ऊपर वाला शीशा होता है यही हमारा वॉच ग्लास होता है। आपको वॉच ग्लास को बीकर के एकदम ऊपर रख देना है। फिर क्या करना है, third step, put few drops of ink on the watch glass. आपको वॉच ग्लास के ऊपर ना जो मार्कर वाली इंक आती है, जो वो लिक्विड मार्कर वाली इंक आती है, आप दुकान पे जाओ, स्टेशनरी शॉप पर जाओ, आप कह दो कि मुझे वो मार्कर में डालने वाली इंक चाहिए, आपको वो इंक देंगे। इंक का लगभग 2 से 3 या 4 बूंद आप इस ग्लास के ऊपर, इस वॉच ग्लास के ऊपर डाल दो, रख दो। उसके बाद क्या करना है, now start heating the beaker. अब आपको इस बीकर को ना हीट करना है, नीचे से आग देनी है। We do not want to heat the ink directly. अब आप बोलोगे कि भैया ये इंक जो है इसको हम डायरेक्ट बीकर में रखकर क्यों नहीं हीट कर रहे हैं, बताऊंगा मैं आपको। बस इतना जानो अभी कि हमें इस वॉच ग्लास में इंक को रखना है और इस वाटर को हीट करना स्टार्ट कर देना है। You will see that evaporation is taking place from the watch glass. तुम कुछ देर बाद देखोगे कि भाई इस इंक के अंदर में से ना वाटर वेपर निकल रहे हैं, ये इंक हमारा एवापोरेट हो रहा है, यानी वाटर वेपर निकल रहे हैं। ठीक है, अब उसके बाद क्या होगा, fifth step, continue heating as the evaporation goes on and stop heating when you do not see any further change on watch glass. तुम्हें इस वॉच ग्लास को तब तक गर्म करना है जब तक इसके अंदर से धुआं निकल रहा है। जब धुआं निकलना बंद हो जाए आप इसको हीट करना भी बंद कर दो। अब एक्टिविटी कंप्लीट हो गई है, आप इस वॉच ग्लास को उतारो और ध्यान से देखो तुम्हें क्या दिखेगा। तुम्हें ना जो हमने लिक्विड इंक डाला हुआ था वो लिक्विड सारा वाटर वेपर बन के उड़ गया और हमें यहां पर केवल पाउडर वाला डाई दिखाई देगा और इसी को हम कलर्ड डाई का नाम देते हैं। तो भाई हमने इस एक्टिविटी में क्या सीखा? हमने सीखा कि जो हमारा इंक होता है वो दो चीजों से मिलकर बनता है, एक तो डाई और दूसरा वाटर। हमें अगर इंक में से डाई को अलग करना है तो हम क्या करेंगे, हम इस इंक को हीट करना स्टार्ट कर देंगे। क्या करेंगे? हीट करना स्टार्ट कर देंगे, वाटर एवापोरेट हो जाएगा, हमारा केवल डाई का डाई ही बचेगा। So this is the method how can we separate dye from the ink. Let's move forward. हाय, क्या एक्टिविटी थी, समझ में आया? वाह क्या बात है, बड़े हाईवे ड्राइवर हो रहे हो तुम तो। चलो अभी जो तुमने एक्टिविटी पढ़ी है ना, उस एक्टिविटी को तुमने सिर्फ पढ़ा ही है या कुछ समझा भी है? इस चीज को मैं चेक करूंगा कुछ क्वेश्चंस पूछ के। Number one, what do you think has got evaporated from the watch glass? हमने देखा कि भाई जैसे ही हमने लिक्विड इंक को गर्म करना स्टार्ट किया उसमें से वेपर्स निकलने लगे, वो एवापोरेट होने लगा। तुम्हें क्या लगता है क्या एवापोरेट हो रहा होगा? हमें पता है इंक के अंदर दो ही चीज तो होती है, एक होता है डाई और एक होता है वाटर। अब तुम्हें क्या लगता है कि डाई और वाटर में से क्या एवापोरेट हुआ होगा? ऑब्वियसली वाटर ही एवापोरेट हुआ होगा ना, डाई तो एक सॉलिड है, सॉलिड एवापोरेट थोड़ी ना होता है। ठीक है, समझ में आया? तो पहले क्वेश्चन का आंसर है भैया वाटर एवापोरेट हुआ होगा। ठीक है, दूसरा question, is there a residue on the watch glass? क्या तुम्हें लास्ट में उस वॉच ग्लास के ऊपर कुछ मिला था क्या? बिल्कुल मिला था भैया, मुझे कलर्ड डाई मिला था, मुझे वो सॉलिड डाई मिला था एज अ रेसिड्यू, लास्ट में मुझे यही मिल गया था। ठीक है, तो यस यस मुझे मिला था। ठीक है, third, what is your interpretation? Is ink a single substance और इट इज अ मिक्सचर? तुम्हें क्या लगता है एक इंक जो होता है वो प्योर है या दो चीजों का मिक्सचर है? क्या लगता है तुम्हें? मैं बताता हूं, इंक जो है ना वो दो चीजों का मिक्सचर है, एक तो डाई प्लस वाटर का मिक्सचर है। ठीक है, याद रहेगा इंक किन चीजों का मिक्सचर है? Dye plus water. Dye powder की तरह होता है, वाटर वाटर लिक्विड होता है। ठीक है, समझ में आया? We find that ink is a mixture of dye in water. हमने देखा कि जो इंक होती है, हमारी स्याही होती है, वो दो चीजों से मिलकर बनी है, एक तो सॉलिड डाई और दूसरा वाटर। और इसी वजह से we can separate the volatile component यानी solvent from its non volatile solute by the method of evaporation. यहां से यहां तक लाइन थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, ध्यान से समझना। इंक की केस में जो हमारा इंक होता है वो दो चीजों से मिलकर बनता है, डाई और वाटर। ठीक है, अब यहां पर कह रहा है कि ये जो आपका सॉल्वेंट है, मतलब जिसमें मिलाया जाता है, वाटर हमारा क्या है? सॉल्वेंट है। ठीक है, इसने देखो कहा है कि जो तुम्हारा सॉल्वेंट है वो वॉलेटाइल कंपोनेंट है और जो तुम्हारा सॉल्यूट है यानी डाई वो नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट है। अब वॉलेटाइल कंपोनेंट क्या है और नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट क्या है ये समझो। वोलेटाइल यानी जो वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाए वो है वोलेटाइल कंपोनेंट। जैसे वाटर, वाटर वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, इसलिए ये क्या है, ये एक तरीके का वोलेटाइल कंपोनेंट है। ठीक है, समझ में आया? I think you got it. और नॉन वोलेटाइल क्या है? जो एवापोरेट नहीं होता, जैसे डाई सॉलिड है तो ये क्या है, ये नॉन वोलेटाइल है ना, ये वाटर वेपर में तो कन्वर्ट होगा नहीं, बिल्कुल नहीं कन्वर्ट होगा। ठीक है, ये क्या है, ये नॉन वोलेटाइल है। तो I think आपको वोलेटाइल कंपोनेंट क्या होता है, नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट क्या होता है, समझ में आ गया होगा। और ये भी समझ में आ गया होगा कि भाई इस तरीके से एवापोरेशन की मदद से हम वोलेटाइल कंपोनेंट यानी वाटर को नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट यानी डाई से अलग कर सकते हैं, और किस प्रोसेस से, एवापोरेशन से। I think you got it.
अब हम चलेंगे मलाई वाले टॉपिक पर, यानी टॉपिक नंबर 2.3.2, और इस टॉपिक में हम सीखेंगे कि भैया कैसे हम अपने दूध के अंदर से क्रीम यानी मलाई को अलग कर सकते हैं। कैसे अलग करेंगे, चलो सीखते हैं। Nowadays we get full cream, toned and double toned varieties of milk packed in polypacks और टेट्रा पैक्स इन द मार्केट। आज अगर तुम मार्केट में जाओ ना दूध वाले भैया के पास और बोलो कि भैया मुझे दूध चाहिए, मुझे दूध चाहिए, वो तुमसे पूछेगा कि भैया कौन दूध चाहिए, फुल क्रीम मिल्क चाहिए तुम्हें, हाफ क्रीम यानी टोन्ड मिल्क चाहिए, या डबल हाफ यानी डबल टोन्ड क्रीम चाहिए। तुम बोलोगे कि भैया कोई भी दे दो, फर्क क्या है? मैं बताता हूं कि भैया फुल क्रीम
टोन्ड मिल्क और double toned variety of milk में फर्क क्या है। फुल क्रीम मिल्क में आपको लगभग 6% के अराउंड फैट मिलता है, टोन्ड मिल्क में आपको लगभग 3% के अराउंड फैट मिलता है और डबल टोन्ड मिल्क में आपको इसका भी आधा अराउंड 1.5% क्रीम मिलता है। तो फर्क आप समझ गए हो, फुल क्रीम में ज्यादा फैट होता है, टोन्ड मिल्क में आपको 3% फैट यानी थोड़ा सा कम, और डबल टोन्ड में सबसे कम फैट पाया जाता है। और ये मिल्क ना तुम्हें पॉलीथीन वाले पैक्स, जो ऐसे पैक्स होते हैं, इसी में पैक करके मिलता है, या टेट्रा पैक्स, वो जो कागज वाले पैक होते हैं, इसमें ही मार्केट में आपको पैक करके दूध दिया जाता है। These varieties of milk contain different amounts of fat. ये अलग-अलग तरीके के जो मिल्क हैं, फुल क्रीम, टोन्ड और डबल टोन्ड वाले जो मिल्क हैं, इनमें अलग-अलग अमाउंट में फैट पाया जाता है। जैसे मैंने बताया, फुल क्रीम में 6%, टोन्ड क्रीम में 3% और डबल टोन्ड में 1.5% फैट पाया जाता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि भैया फुल क्रीम, टोन्ड और डबल टोन्ड में फर्क क्या है। अब हम क्या करेंगे ना, अब हम एक फुल क्रीम मिल्क लेंगे और उस मिल्क के अंदर से क्रीम को अलग करेंगे, सेपरेट करेंगे। चलो एक्टिविटी नंबर 2.5 के थ्रू हम ये करने वाले हैं। Let's go.
Hi everyone, welcome to activity number 2.5। इस एक्टिविटी से हम सीखेंगे कि भाई how can we separate cream from milk. हम दूध के अंदर से मलाई को कैसे अलग कर सकते हैं, कैसे छांट सकते हैं, ये हम इस एक्टिविटी में सीखेंगे। मैं आपको बता दूं कि भाई जो मिल्क है वो हमारा एक कोलाइडल solution है। किस तरीके का solution है? कोलाइडल solution है। और किसी भी कोलाइडल solution के पार्टिकल्स को अलग करने के लिए केवल एक ही तरीका है हमारे पास, एंड दैट इज सेंट्रीफ्यूगेशन। ठीक है, सेंट्रीफ्यूगेशन के लिए हमारे पास सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन चाहिए जो है नहीं, तो उसके बदले में हम क्या यूज करेंगे, हम ये मिल्क चर्नर का यूज करेंगे। ये मिल्क चर्नर गोल गोल घुमाने से ऐसे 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 घूमता है। ठीक है, हम क्या करेंगे, हम इस मिल्क चर्नर को इस दूध के अंदर डालेंगे और गोल गोल घुमाएंगे। कुछ देर बाद हम देखेंगे कि भाई मिल्क और क्रीम अलग-अलग हो गया है, क्रीम ऊपर आ गया है और मिल्क नीचे रह गया है। देखो, चलो करते हैं, स्टार्ट करते हैं इस एक्टिविटी को और इस मिल्क चर्नर को घुमाना स्टार्ट करते हैं थोड़ा तेजी से। ठीक है।
सो गाइज, अब हमने इस मिल्क को लगभग 2 से 3 मिनट घुमाया है। अब हम देखेंगे कि क्या सचमुच क्रीम अलग हुआ है। चलो मैं क्लोजअप कैमरे को पास में ले आना चाहता हूं और आप सभी को दिखाना चाहता हूं कि क्या ये सचमुच हुआ है। ये आप देख पा रहे हो, ये जो फोम है ये ऊपर उठ गया है, ये देख रहे हो, ये foam, that is actually the cream, that is actually the cream. ये जो फोम ऊपर आ गया है यही हमारा क्या है, यही हमारा क्रीम है। और जो हमारा स्कीम मिल्क है, जो हल्का दूध है, वो नीचे बैठ गया है। ये देखो, ये ऊपर, ये ऊपर आपको दिख रहा है ना, that is actually the cream, that is actually the cream. और हमारा जो गाढ़ा दूध है वो नीचे बैठ गया है। इस मेथड को हम सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड कहते हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड यानी गोल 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 घुमा के क्रीम ऊपर आ जाता है और मिल्क नीचे बैठ जाता है। ये सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक काम कैसे करती है? हम किसी चीज को अगर गोल गोल घुमाते हैं तो जो हल्का पार्टिकल है, मिल्क के केस में क्रीम हल्का होता है तो वो ऊपर आ जाता है, और जो डेंसर पार्टिकल है, जो थोड़ा सा वजनदार है, वो नीचे बैठ जाता है। यहां पर जो स्कीम मिल्क है वो नीचे बैठा है और जो क्रीम है वो ऊपर आ गया है। This is because of centrifugation. ठीक है, तो हम दूध को क्रीम से अलग कर दिए यहां पर इस एक्टिविटी में। Let's move forward.
अरे एक्टिविटी तो तुमने बड़े मजे से कर ली, लेकिन इस एक्टिविटी को तुमने केवल पढ़ा ही है, देखा ही है या समझा भी है? मैं चेक करूंगा, मैं तो चेक करने वाला हूं। Now get ready to answer some of my questions. इस एक्टिविटी में तुमने जो कुछ भी सीखा है इसी से मैं कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, तुम्हें आंसर करने हैं। चलो ऑनेस्टली से आंसर करना। What do you observe on churning the milk? तुमने जब मिल्क चर्नर को मिल्क के अंदर डालकर घुमाया तो तुमने क्या देखा? भैया मैंने तो देखा कि जो हमारा क्रीम है ना वो टॉप यानी ऊपर आ गया था। हाँ मैंने यही तो देखा ना। और जो मेरा मिल्क था ना वो बॉटम यानी नीचे जाकर बैठ गया था। मैंने यही ऑब्जर्व किया। ठीक है, चलो next question, explain how the separation of cream from milk takes place. अच्छा मुझे बताओ, तुमने जैसे ही मिल्क चर्नर को दूध के अंदर डालकर घुमाया, कैसे क्रीम ऊपर आ गई? किस प्रोसेस की वजह से ये हुआ? हाँ हाँ, सेंट्रीफ्यूगेशन। याद रखना, सेंट्रीफ्यूगेशन वो प्रोसेस है जिस प्रोसेस की वजह से हम दूध के अंदर से क्रीम को अलग करते हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन के अंदर होता क्या है? सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस में ऐसा क्या होता है जिससे क्रीम ऊपर आ जाती है? भाई सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस में ना होता क्या है कि जो लाइटर पार्टिकल्स होते हैं, जो हल्के कंपोनेंट्स होते हैं, वो टॉप यानी ऊपर पर बैठ जाते हैं, और जो डेंसर पार्टिकल्स होते हैं जिनका वजन थोड़ा ज्यादा होता है वो नीचे यानी
बॉटम में बैठ जाते हैं। तो ये है टेक्निक सेंट्रीफ्यूगेशन का। सेंट्रीफ्यूगेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस से हम दूध में से मलाई को अलग करते हैं। क्रीम ऊपर आ जाता है और जो दूध होता है वो थोड़ा वजनदार होता है, वो नीचे बैठ जाता है। ठीक है, sometimes the solid particles in a liquid are very small and pass through a filter paper. देखो ज्यादातर जितने भी हमारे मिक्सचर्स होते हैं ना, वो वैसे तो हम फिल्टर पेपर से उन्हें छांट सकते हैं, लेकिन जो कोलाइडल सॉल्यूशंस होते हैं जैसे मिल्क, ठीक है, मिल्क के पार्टिकल इतने ज्यादा छोटे होते हैं कि वो फिल्टर पेपर से पास कर जाते हैं। मिल्क को हम फिल्टर पेपर से नहीं अलग कर सकते हैं। For such particles the filtration technique can not be used for separation. दूध जैसे मिक्सचर हो गया, ब्लड हो गया, यूरिन हो गया, ऐसे मिक्सचर्स को हम फिल्टर पेपर से फिल्टर करके उनके कंपोनेंट्स को अलग नहीं कर सकते। तो कैसे अलग करेंगे? Such mixtures can be separated by a special technique known as centrifugation. Centrifugation एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस की वजह से हम ऐसे मिक्सचर्स जिनके पार्टिकल बहुत ज्यादा छोटे होते हैं, ऐसे मिक्सचर्स को अलग करते हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन का प्रिंसिपल मैंने आपको बताया। सेंट्रीफ्यूगेशन कैसे काम करता है। The principle is that the denser particle are forced to the bottom and the lighter particles stay at the top when spun rapidly. जब हम मिल्क चर्नर को मिल्क के अंदर डालकर गोल गोल तेजी से घुमाते हैं तो होता क्या है, जो वजनदार पार्टिकल्स होते हैं जैसे मिल्क, वो नीचे यानी बॉटम में जाकर बैठ जाते हैं, और जो हल्के पार्टिकल्स होते हैं जैसे क्रीम के पार्टिकल्स थे वो टॉप पर यानी ऊपर आकर बैठ जाते हैं। So this is the whole principle of centrifugation. अगर आपसे कोई पूछे सेंट्रीफ्यूगेशन क्या है तो बस यही उठाकर चिपका देना, your answer will be correct, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, चलो सेंट्रीफ्यूगेशन तो हमने देख लिया, हमने मिल्क के अंदर से क्रीम भी अलग कर दिया, लेकिन अब हम ये जानेंगे ये सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस और कहां-कहां यूज होता है। सबसे पहला, used in diagnostic laboratories और ब्लड एंड यूरिन टेस्ट। आप हॉस्पिटल जाते हो, बीमार हो अगर, तो आपको कहा जाता है कि अपने ब्लड का चेकअप करवाइए, अपने यूरिन का चेकअप करवाइए। तो भाई जो भी सैंपल लेता है डॉक्टर ना ब्लड और यूरिन चेक करने के लिए, वो यही सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस यूज करता है ब्लड और यूरिन की जांच करने के लिए। ठीक है, तो सबसे पहला यूज यहां होता है। दूसरा, used in dairies and home to separate butter from cream. Cream के अंदर से यानी साड़ी के अंदर से घी को निकाला जाता है इसी सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस की वजह से। आप गांव में देखे होंगे एक लंबी सी लकड़ी होती है, काठ की लकड़ी होती है, और उसको दूध के अंदर डालकर गोल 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 घुमाया जाता है। वो क्या करते हैं वो लोग, वो क्रीम में से घी को निकालते हैं।
ठीक है, तो क्रीम में से घी को निकाला जाता है, जहां पर दूध वूध बेचा जाता है वहां पर घी कैसे बनाते हैं? ऐसे ही तो बनाते हैं, सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस से बनाते हैं। ठीक है, now third use, used in washing machines to squeeze out water from wet clothes. जो अब नए टेक्नोलॉजी की वॉशिंग मशीन्स आने लगे हैं उसमें कपड़े धुलने के साथ साथ सूखे भी हो जाते हैं। तो जो ड्रायर मशीन होता है, जो ड्रायर मशीन होता है जो कपड़ों को सुखाता है, वो भी सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस का यूज करता है। क्यों यूज करता है? To squeeze out water from wet clothes. गीले कपड़ों में से पानी को अलग करने के लिए ये जो हमारे वॉशिंग मशीन के ड्रायर होते हैं वो सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस का यूज करते हैं। तो I hope आपको ये यूजेस बहुत अच्छे समझ में आ गए होंगे कि ये सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस यूज कहाँ होता है। Let's move to next topic.
Now moving to next topic, topic number 2.3.3, how can we separate a mixture of two immiscible liquid? Immiscible liquid मतलब ऐसे दो लिक्विड जो आपस में कभी नहीं मिल सकते हैं, जैसे ऑयल एंड वाटर हो गया, ऑयल एंड वाटर हो गया। हमें पता है कि भाई ऑयल और वाटर आपस में कभी मिक्स नहीं हो सकते, तो ऐसे लिक्विड्स को हम कैसे अलग करेंगे, कैसे अलग करेंगे? चलो देखते हैं एक्टिविटी नंबर 2.6 और जानते हैं कि भाई दो इमिस्किबल लिक्विड्स, ऐसे दो लिक्विड्स जो कभी अलग नहीं किए जा सकते, उनको भी हम किस मेथड से अलग कर सकते हैं। सो एक्टिविटी नंबर 2.6 करेंगे हम, और इस एक्टिविटी में हम ऑयल को अलग करेंगे वाटर से। कैसे करेंगे? Let us try to separate kerosene oil from water using a separating funnel. चलो मान लिया कि मेरे पास एक ऐसा मिक्सचर है जिसमें मैंने केरोसिन ऑयल और वाटर दोनों मिला दिया है, ठीक है। अब इस दोनों मिक्सचर को कैसे अलग करोगे? ये दोनों इमिस्किबल लिक्विड हैं, ये दोनों लिक्विड कभी मिलेंगे नहीं। आपको पता है ऑयल हमारा ऊपर जाकर बैठ जाएगा और पानी नीचे रह जाएगा, ठीक है। तो ऐसे लिक्विड्स को कैसे अलग कर सकते हैं हम? इसके लिए आपको सेपरेटिंग फनल का यूज करना पड़ेगा। ये है हमारा सेपरेटिंग फनल, ये आपको कहीं भी लैब में मिल जाएगा, ठीक है। सेपरेटिंग फनल ले लो और ये केरोसिन और वाटर के मिक्सचर को इस फनल के अंदर डाल दो। फिर क्या करना है? Let it stand undisturbed for some time so that separate layers of oil and water are formed. क्या करो ना, ये जो वाटर और केरोसिन ऑयल का मिक्सचर है इसको सेपरेटिंग फनल में डालने के बाद कुछ देर ऐसे ही छोड़ दो। कुछ देर जब तुम छोड़ दोगे तो तुम देखोगे कि जो मिट्टी का तेल है वो ऊपर आकर बैठ गया है और पानी नीचे आ गया है। जब ये दोनों अलग-अलग हो जाए, अब क्या करना है आपको, ओपन द स्टॉप कॉक। ये स्टॉप कॉक है ना, इसको आगे की तरफ खींच लो। आगे की तरफ खींच लोगे तो ये जो पानी है ना, ये इस पाइप के थ्रू नीचे चला जाएगा, ठीक है। तो तब तक तुम्हें ये स्टॉप वॉच बाहर खींच कर रखना है जब तक ये पूरा पानी नीचे नहीं चला जाता। जैसे ही लिक्विड नीचे जाने लगे इसको बंद कर दो।
इस तरीके से हम ऑयल और वाटर को अलग कर सकते हैं। ठीक है, अब ये मेथड किस किस जगह और यूज होता है ये भी देख लेते हैं। Applications to separate mixture of oil and water. सबसे पहला यूज तो हमारा यही होता है कि अगर किसी भी पानी में ऑयल मिक्स हो गया है तो हम पानी और ऑयल को कैसे मिक्स करेंगे। ये जो अभी प्रोसेस हमने यूज किया ना, सेपरेटिंग फनल का यूज करके, बस इसी प्रोसेस से हम ऑयल और वाटर को अलग कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा यूज क्या है, in the extraction of iron from its ore. दूसरा यूज है कि भाई आयरन जो हमें मिलता है, जो हमारा लोहा होता है, वो हमें प्योर नहीं मिलता, ओर के फॉर्म में मिलता है। मतलब आयरन के साथ बहुत सारा कचड़े होते हैं, तो इन कचड़ों को रिमूव करने के लिए भी हम सेपरेटिंग फनल का यूज करते हैं। ठीक है, होता क्या है कि जो हल्की चीजें होती हैं, जो कचड़े होते हैं, वो काफी हल्के होते हैं, तो वो टॉप पर आ जाते हैं, और जो भारी भरकम हमारा आयरन होता है वो बॉटम यानी नीचे बैठ जाता है। ठीक है, किस वजह से? सेपरेटिंग फनल की वजह से। तो ये जो प्रिंसिपल यूज किया हमने, इस प्रिंसिपल से हम दो इमिस्किबल लिक्विड्स, दो ऐसे लिक्विड जो आपस में कभी नहीं मिक्स हो सकते हैं, उनको अलग कर सकते हैं। ठीक है, ये डिपेंड करता है उनके डेंसिटी पर। ऑयल जो है हमारा डेंसिटी कम है इसलिए वो ऊपर आ जाता है, वाटर डेंसिटी ज्यादा है वो नीचे बैठ जाता है। ठीक है, तो ये मेथड यूज होता है एक्चुअल में ऑयल एंड वाटर को अलग करने के लिए। Moving to next topic, topic number 2.3.4, और इस टॉपिक में हम सीखेंगे कि how can we separate a mixture of salt and ammonium chloride. Ammonium chloride और सॉल्ट के मिक्सचर को हम कैसे अलग-अलग कर सकते हैं। अमोनियम क्लोराइड एक केमिकल है, अमोनियम क्लोराइड के जैसा ही हमारे पास एक दूसरा, अ, केमिकल होता है कैम्फर, कपूर जो होता है, ठीक है, वो बिल्कुल अमोनियम क्लोराइड की तरह होता है। इन दोनों में सिमिलैरिटी ये है कि ये दोनों चीजें सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाते हैं बिना लिक्विड में चेंज हुए। ठीक है, तो ऐसे केमिकल्स में से हम सॉल्ट को कैसे अलग करते हैं वो हम सीखेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। We have learned in chapter 1 that ammonium chloride changes directly from solid to gaseous state on heating. हम जानते हैं चैप्टर नंबर 1 में हमने पढ़ा है कि जो अमोनियम क्लोराइड जैसे केमिकल्स होते हैं, कैम्फर जैसे जो केमिकल होते हैं, कपूर जैसे जो केमिकल होते हैं, वो डायरेक्टली सॉलिड से गैस में चेंज हो जाते हैं। आपके घर में कपूर होगा, आप उसे जला कर देखो, वो तुरंत सॉलिड से गैस में चेंज हो जाता है, लिक्विड में चेंज नहीं होता। So to separate such mixtures that contain a sublimable volatile component from a non-sublimable impurity the sublimation process is used. अब ऐसे मिक्सचर्स को अलग करने के लिए ना, ऐसे मिक्सचर्स जिनके अंदर दो चीजें होती हैं, sublimable volatile component. Sublimable volatile component यानी इस केस में अमोनियम क्लोराइड हमारा सब्लिमेबल वोलेटाइल कंपोनेंट है। वोलेटाइल मतलब जो वैपर दें, जो धुआं दें, जो वैपर में कन्वर्ट हो जाए। अमोनियम क्लोराइड वैपर में कन्वर्ट हो जा रहा है ना, तो ये सब्लिमेबल वोलेटाइल कंपोनेंट है। और नॉन सब्लिमेबल इंप्योरिटी क्या है? सॉल्ट। ठीक है, हमें सॉल्ट को अलग करना है इस अमोनियम क्लोराइड से। इसके लिए हम सब्लिमेशन प्रोसेस का यूज करते हैं। सब्लिमेशन किसे कहते हैं भाई? ऐसा प्रोसेस जिसमें कोई भी सबस्टेंस सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाए, that process is known as sublimation. तो सब्लिमेशन प्रोसेस का यूज करके हम एक वोलेटाइल कंपोनेंट यानी अमोनियम क्लोराइड को नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट यानी सॉल्ट से अलग करते हैं। एक्चुअल में होता क्या है, ये सब्लिमेशन प्रोसेस कैसे काम करता है देखते हैं, लेकिन इसके पहले कुछ एग्जांपल्स यहां पर दिया है कि भाई कौन-कौन से ऐसे केमिकल्स हैं जो सब्लिमेशन प्रोसेस से अलग किए जा सकते हैं। तो हमारा अमोनियम क्लोराइड हो गया, कैम्फर हो गया, नैप्थलीन बॉल्स आते हैं जो चूहों को मारने की दवा आती है, एंथ्रासीन आते हैं। एंथ्रासीन एक केमिकल होता है जो लाल कलर बनाने में हमें मदद करता है। जो हमारे कपड़े लाल कलर के रंगे हुए होते हैं ना, उन सभी में एंथ्रासीन का यूज होता है। ठीक है, तो ये सारे ऐसे केमिकल्स हैं जिनको हमें सब्लिमेशन प्रोसेस से सॉल्ट से अलग करना होता है। ठीक है, सब्लिमेशन प्रोसेस में होता क्या है, आप फिगर को देखकर यहाँ पे पहचान सकते हो। आ, हमने एक चाइना डिश लिया है, चाइना डिश एक बर्तन लिया है और उस बर्तन में हमने अमोनियम क्लोराइड या कैम्फर रख दिया है। ठीक है, उसको नीचे से हीट करना स्टार्ट किया है और एक फनल, एक कुप्पी को हमने उल्टा करके रख दिया है, एक इन्वर्टेड फनल हमने लिया है। ठीक है, उसके बाद क्या किया है, जब हम जैसे इसे जलाना स्टार्ट करते हैं ना, हम देखते हैं कि अमोनियम क्लोराइड जैसे ही वेपर में कन्वर्ट होता है तो हमने ऊपर का ये जो हिस्सा है इसे बंद किया है ताकि ये वेपर आगे उड़ ना जाए। हमें अमोनियम क्लोराइड को जमा करना है ना, तो हम इसे बंद कर देंगे तो हम देखेंगे अमोनियम क्लोराइड यही फनल में चिपक जाता है। ये देखो, ये देखो, ये देखो, यही फनल में अमोनियम क्लोराइड आकर चिपक जाएगा और जो नीचे बचेगा वो है हमारा नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट यानी सॉल्ट। तो इस तरीके से इस सब्लिमेशन के प्रोसेस से हम वोलेटाइल कंपोनेंट और नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट यानी अमोनियम क्लोराइड और सॉल्ट को अलग कर सकते हैं। So this is all about second part of this video. ये चैप्टर लंबा होने की वजह से ये पूरा वीडियो हम चार पार्ट्स में कवर करेंगे, तो दो पार्ट आपके पूरे तरीके से कवर हो चुके हैं और आप इन सारी चीजों को अब तक समझ चुके होंगे। तो I hope video आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक बटन जरूर दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं और वीडियो को दबा के शेयर करते रहें। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, सत श्री अकाल, बाय बाय।